नमस्कार दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। UPPCS 2024 प्री एग्ज़ाम के लिए हम लोग top thousand most important question की सीरीज़ सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें मैंने आपको ज्योग्राफी के कुछ क्वेश्चंस ऑलरेडी कराए हुए हैं। आज उन्हीं क्वेश्चंस को हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे। कुछ बच्चे न्यू हैं इस चैनल पर तो उनकी जानकारी के लिए बता दूँ, ये क्लास डेली रात को नौ बजे आती है। प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पर, आप विजिट करेंगे आपको मिल जाएगी आसानी से। इसके साथ साथ दोपहर एक बजे क्लास आती है डे वाइज सीरीज़, जो कि जीएस आप वहाँ पर देख सकते हैं, कंप्लीट आपको कराया जा रहा है subject wise. प्रीवियस क्वेश्चन भी चल रहे हैं। अगर आप UPPCS प्री 2024 का एग्जाम देने वाले हैं तो ये क्लास आपके लिए महत्वपूर्ण है। चलिए आज के प्रश्नों को स्टार्ट करते हैं। फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? ए है या पहला है नीति दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, सेकंड है लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में है, थर्ड है डोंकिया दर्रा सिक्किम में स्थित है। बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। देखिए लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में है, सही दिया गया। डोंकिया दर्रा सिक्किम में है, ये भी सही दिया गया है। तो इसके अनुसार टू और थ्री जहाँ पे भी सही है, ऑप्शन बी राइट होगा। लेकिन नीति दर्रा उत्तराखंड में है, नीति माना लिपुलेख ये सारे कहाँ पर हैं? उत्तराखंड में है, और ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। फिफ्टी सेवेंथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, बताना है कौन सा कथन सही दिया गया है या कौन से कथन सही है। पहला स्टेटमेंट है पश्चिमी घाट की सर्वोच्च चोटी अन्नामुडी है, और सेकंड स्टेटमेंट है पुष्पगिरी चोटी कर्नाटक में स्थित है। देखिए आपको यहाँ पर अनाईमुडी के बारे में तो पता होगा, लेकिन कर्नाटक में जो पुष्पगिरी चोटी इसके बारे में नहीं पता होगा। दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट दिए गए हैं, ऑप्शन सी राइट है। फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है बताना है, और ये ऑप्शन दिए गए उन्हीं के अनुसार उत्तर देना है। पहला है न्यूमूर द्वीप, यहाँ पर हुगली नदी का मुहाना है। पंबन द्वीप मन्नार की खाड़ी में है, और व्हीलर द्वीप में ब्राह्मणी नदी का मुहाना है। यहाँ पर आपको तीनों ही करेक्ट दिए गए हैं, इसलिए ऑप्शन डी राइट होगा, उपरोक्त सभी सुमेलित हैं। क्लास कंटिन्यू करने से पहले इस क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिए, मैंने पिछली क्लास में कराया था, एटीन्थ क्वेश्चन है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के केंद्र शासित प्रदेशों का सही अवरोही क्रम क्या है ये बताना है। बहुत से बच्चों ने मुझे इस बारे में कमेंट भी किया, आप सभी लोग अपनी जगह सही हैं। इसमें देखिए जो ऑप्शन दिया गया लद्दाख, जम्मू कश्मीर, अंडमान निकोबार और दिल्ली दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ऑप्शन आप लोग को बता दिया था कि पहले जम्मू कश्मीर है, उसके बाद लद्दाख है, फिर अंडमान निकोबार और दिल्ली। मैंने यहाँ पे जो आपको एरिया बता दिया था वो जम्मू कश्मीर बताया था, जो कि जैसे कि पीओके भी इंक्लूड कर लिया भारत में, और जो चीन के पास है वो वाला क्षेत्र भी अगर ले लेते हैं तो पूरे क्षेत्रफल की जब बात करते हैं तब जम्मू कश्मीर का ज़्यादा हो जाता है, उसके बाद लद्दाख का आता है। लेकिन अभी जो प्रेजेंट टाइम में सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग आप लोग सही क्या करेंगे कि सबसे ज़्यादा जो एरिया है वो लद्दाख का है, लद्दाख के बाद जम्मू कश्मीर का है, ठीक है। आपको इस तरीके से याद रखना है, लद्दाख के बाद जम्मू कश्मीर का आएगा।
इसके बाद अंडमान निकोबार है, फिर दिल्ली हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा one two three four, one two three four, ये ऑप्शन आपका राइट होगा। फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपनी सहायक नदी के साथ सुमेलित है? ए है नर्मदा, जो कि हिरन नदी दी गई है इसकी सहायक नदी। सेकंड है तापी की पूर्णा दी गई है और कावेरी की दी गई है सहायक नदी मालप्रभा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नर्मदा की सहायक नदी है हिरन और तापी की सहायक नदी है पूर्णा। लेकिन ये जो मालप्रभा है ये है कृष्णा नदी की, मालप्रभा घाट प्रभा ये किसकी है? कृष्णा नदी की सहायक नदी है। ऑप्शन ए राइट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? पहला है वुलर झील दी गई है, ये विवर्तनिकी निर्मित झील है। सेकंड है लोनार झील, ये क्रेटर झील है। और तीसरी है चिल्का झील, जो कि एक लगून झील है। बताना है इनमें से कौन से ऑप्शन आपको राइट दिए गए हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्या होगा? ऑप्शन डी राइट है, तीनों के तीनों सही दिए गए हैं। सिक्सटी फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रैंप घाटी का उदाहरण है? ए है नर्मदा घाटी, बी है तापी घाटी, सी है ब्रह्मपुत्र घाटी और डी है ऊपरी दामोदर घाटी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र घाटी। सिक्सटी सेकेंड क्वेश्चन है, पब्बर नदी चंद्रनाहन ग्लेशियर से निकलती है और बताना है ये किस राज्य में स्थित है। ऑप्शन ए है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है उत्तराखंड, ऑप्शन सी है सिक्किम और ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हिमाचल प्रदेश में। सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताना है कौन से कथन सही दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट है, नीलगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है। सेकंड स्टेटमेंट है, डोडा बेटा अनामलाई पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है। थर्ड स्टेटमेंट है, अनाईमुडी दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी है। बताने हैं इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही दिया गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल तीसरा स्टेटमेंट आपको सही दिया गया है। अनाईमुडी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। डोडा बेटा ये जो है ये नीलगिरी पहाड़ियों पर स्थित सबसे ऊंची चोटी हो जाएगी। और अनाईमुडी ये देखिए जो सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है ये अन्नामलाई पहाड़ी पर है, ना कि नीलगिरी पहाड़ियों पर, इसलिए ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और बताइए कौन से कथन सही दिए गए हैं। पहला दिया गया है, दस डिग्री चैनल अंडमान को निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है। और सेकंड है, पाक जल डमरू मध्य भारत और मालदीव के बीच स्थित है। बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही दिया गया है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो टेन डिग्री चैनल है ये अंडमान को निकोबार द्वीप से अलग करता है। और ये जो पाक जल डमरू मध्य है भारत और श्रीलंका के बीच है, ना कि मालदीव के बीच है। तो ऑप्शन ए इसलिए राइट हो गया। और इसमें भी याद रखिए जो दस डिग्री चैनल है ये लिटिल अंडमान को कार निकोबार से अलग करता है। तो ये जो दोनों आइलैंड है ये भी आपको याद रखने हैं। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। पैंसठवां प्रश्न है, नील नदी के बारे में गलत कथन चुन करके बताना है कौन सा है। पहला स्टेटमेंट है या भूमध्य रेखा के उत्तर से निकलती है। सेकंड ऑप्शन है अतबारा नदी नील की सहायक नदियों में से एक है। थर्ड ऑप्शन है इसके बेसिन में तंजानिया, रवांडा और इथियोपिया के कुछ हिस्से शामिल हैं। और डी ऑप्शन है या भूमध्य सागर में समाप्त होती है। तो इसका बताना है कौन सा कथन गलत है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, या भूमध्य रेखा के उत्तर से निकलती है, यही कथन आपको गलत दिया गया है। सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध जलप्रपात अथिरापिल्ली, ये जलप्रपात और वझाचल जलप्रपात ये किस नदी पर है? लुखा, लुनार, चलाकुडी या फिर पेरियार नदी पर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चलाकुडी नदी पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के जल प्रवाह के बीच जल विभाजक का कार्य करता है? ऑप्शन ए है अमरकंटक, ऑप्शन बी है नीलगिरी, ऑप्शन सी है राजमहल और ऑप्शन डी है सतपुड़ा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमरकंटक। अगले प्रश्न में दो सूचियां दी गई हैं, इनको आपस में मैच करना है। पहले तो नदी दी गई है प्रथम सूची में, द्वितीय सूची में राष्ट्रीय जलमार्ग दिए गए हैं। नदियों में गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी और कृष्णा, ऑप्शन डी है महानदी और ब्राह्मणी। राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या चार, राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या पाँच और राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो दिए गए हैं। अब इनको आपस में मैच करना है और ये आपको ऑप्शन दिए गए हैं। चलिए इसको हम लोग मैच करते हैं। मैच करते हैं तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा सेकंड, राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक। ब्रह्मपुत्र का हो जाएगा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो, गोदावरी और कृष्णा का हो जाएगा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या चार, बचा कौन महानदी और ब्राह्मणी, इसका हो जाएगा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या पाँच। इस प्रकार सही उत्तर हो जाएगा option C two four one three. Sixty ninth question है, किसे छोटा तिब्बत भी कहा जाता है? ए है झारखंड, बी है महाराष्ट्र, सी है गुजरात और डी है लद्दाख। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लद्दाख को। अगला प्रश्न है, भारत के दक्षिणी पश्चिम कोने में कौन सा राज्य स्थित है? ए है केरल, बी है त्रिपुरा, सी है राजस्थान और डी है पश्चिम बंगाल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए केरल। ये दक्षिण पश्चिम कोने में स्थित राज्य है।
अगला प्रश्न है, ओणम का त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? ए है केरल, बी है त्रिपुरा, सी है राजस्थान, डी है पश्चिम बंगाल। और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केरल में। अगला प्रश्न देखिए, विश्व की सबसे गहरी खदान किस देश में स्थित है? ऑप्शन ए है ब्राज़ील, ऑप्शन बी है अमेरिका, ऑप्शन सी है दक्षिण अफ्रीका और ऑप्शन डी है श्रीलंका। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, दक्षिण अफ्रीका। सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन में पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है पूछा गया है। ऑप्शन ए है सात हज़ार दो सौ बयालीस किलोमीटर, ऑप्शन बी है छः हज़ार चार सौ चौरानबे किलोमीटर, ऑप्शन सी है पाँच हज़ार पाँच सौ चालीस किलोमीटर या फिर छः हज़ार तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा six thousand three hundred seventy one kilometre, अर्थात ऑप्शन डी राइट है। सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, सहारा के अल अजीजिया क्षेत्र में सर्वाधिक तापमान जो कि 57.7 डिग्री सेल्सियस किस वर्ष मापा गया था? ऑप्शन ए है 1920, ऑप्शन बी है 1922, ऑप्शन सी है 1925 और ऑप्शन डी है 1923। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1922। सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, जोहार आदिवासी किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है झारखंड और ऑप्शन डी है उड़ीसा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी झारखंड का। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है, केरल में जो चीना वाला है ये एक प्रकार का क्या है पूछा गया है, फल है, बर्तन है, नाव है या मछली पकड़ने वाला जाल है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मछली पकड़ने वाले जाल को बोला जाता है चीना वाला। सेवेंटी सेवेंथ क्वेश्चन है, कृष्णा राज बांध कर्नाटक के किस नदी पर स्थित है? कृष्णा, कावेरी, यमुना या फिर गोदावरी? इसका राइट आंसर है कावेरी नदी पर है कृष्णराज बांध। सेवेंटी एट्थ क्वेश्चन है, कावेरी नदी पर स्थित जो मेट्टूर बांध है ये किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है असम, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है कर्नाटक और ऑप्शन डी है तमिलनाडु। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तमिलनाडु पर। सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन है, भारत के पूर्वी तट पर कौन सा राज्य स्थित है? महाराष्ट्र, केरल, उड़ीसा या फिर गोवा? और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उड़ीसा। अगला प्रश्न है, मिस्र किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? आलू, कपास, मक्का या फिर गन्ना? और इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी कपास के लिए। एटी फर्स्ट क्वेश्चन है, सीढ़ी नुमा खेत किस फसल के लिए सबसे अच्छा होता है? गेहूं, ऑप्शन बी है चावल, ऑप्शन सी है सरसों और ऑप्शन डी है जौ। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चावल के लिए। एटी सेकेंड क्वेश्चन है, चखेसंग समुदाय के लोग किस राज्य में रहते हैं? महाराष्ट्र, केरल, नागालैंड या फिर गोवा? सही उत्तर है ऑप्शन सी नागालैंड।
एटी थर्ड क्वेश्चन है, विशाल लोएस निक्षेपण किस देश में पाया जाता है? ऑप्शन ए है कनाडा, ऑप्शन बी है अमेरिका, ऑप्शन सी है चीन और ऑप्शन डी है जिम्बाब्वे। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चीन। एटी फोर्थ क्वेश्चन है, टाना झील निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? ए है एशिया, बी है अफ्रीका, ऑप्शन सी उत्तरी अमेरिका और ऑप्शन डी है ऑस्ट्रेलिया। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अफ्रीका में स्थित है। एटी फिफ्थ क्वेश्चन है, साबरमती नदी के बारे में गलत कथन चुन करके बताना है। पहला स्टेटमेंट है, राजस्थान की अरावली पहाड़ियों से निकलती है। दूसरा स्टेटमेंट है, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र से होकर बहती है। तीसरा ऑप्शन दिया गया है, हमाव, गुहाई और हाथमती इस नदी की सहायक नदियाँ हैं। ऑप्शन डी है, गुजरात की राजधानी गांधीनगर इसी नदी के किनारे स्थित है। बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। देखिए यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट गलत दिया गया है। ये जो साबरमती नदी महाराष्ट्र से होकर नहीं बहती, तो ये सिर्फ राजस्थान और गुजरात से होकर बहती है, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट है। देखिए जिन भी क्वेश्चंस में स्टेटमेंट दिए जाते हैं और जो भी सही स्टेटमेंट है उनको भी याद किया कीजिए, क्योंकि वो फैक्ट आपको हेल्प करेंगे उसके बारे में जो भी क्वेश्चन पूछा गया उसके बारे में जानकारी के लिए। जैसे कि इसकी सहायक नदी साबरमती की कौन सी हो गई, हमाव, गुहाई और हाथमती। और ये इसके पास देखेंगे कौन सा नगर स्थित है, तो गांधीनगर है जो कि गुजरात की राजधानी है, और यह राजस्थान की अरावली पहाड़ियों से निकलती है। तो इस तरीके से आपको फैक्ट्स प्रिपेयर कर लेने हैं। एटी सिक्स क्वेश्चन है, टेफलालेट मरु उद्यान का क्षेत्रफल तेरह हजार वर्ग किलोमीटर है, यह किस देश में स्थित है? ऑप्शन ए है कंबोडिया, ऑप्शन बी है मोरक्को, ऑप्शन सी है अल्जीरिया, ऑप्शन डी है सोमालिया। और इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Morocco. Eighty seventh question है, अधिकांश उल्का पिंड वायुमंडल की किस परत में जलते हैं, ये पूछा गया है। ऑप्शन ए है मध्यमंडल, ऑप्शन बी है समताप मंडल, ऑप्शन सी है आयन मंडल और ऑप्शन डी है बहिर्मंडल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मध्यमंडल में, ए राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों को उनके स्थापना क्रम में व्यवस्थित करें। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस तरीके के प्रश्न काफ़ी बार पूछे जाते हैं। इसमें गुजरात, नागालैंड, हरियाणा और मेघालय दिया गया है और ये ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, इनके अनुसार मैच करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा पहले गुजरात, फिर नागालैंड, उसके बाद हरियाणा और फिर मेघालय बनता है। ऑप्शन ए राइट है। एटी नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत दिया गया है? ऑप्शन ए में दिया गया बद्रीनाथ अलकनंदा नदी के तट पर है, ऑप्शन बी है हैदराबाद मूसी नदी के तट पर है, ऑप्शन सी है कोटा चंबल नदी के तट पर है और ऑप्शन डी है नासिक नर्मदा नदी के तट पर है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नासिक गोदावरी नदी के तट पर है, ना कि नर्मदा नदी के तट पर। तो ऑप्शन डी इसलिए राइट हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है, ज्वार भाटा के लिए जिम्मेदार है।
पहला है कि चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण और दूसरा है सूर्य का गुरुत्वाकर्षण। अभी ऑप्शन दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही दिया गया है। तो ज्वार भाटा के लिए ज़रूरी है चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण और सूर्य का गुरुत्वाकर्षण, दोनों ही इसके लिए जिम्मेदार हैं और ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। तो आज की सीरीज ज्योग्राफी के क्वेश्चंस के लिए थी। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं कोशिश करूँगी कि आपके उन क्वेश्चंस का आंसर दूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। और ऐसे ही और वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना है। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।